नमस्कार आप देख रहे हैं आजे भारत और मैं हूँ आपके साथ शुप्राजा बिग बॉस को खत्म हुए भले ही काफित दिन हो गए हो लेकिन बिग बॉस में बने रिष्टे अभी भी बरकरार है इस बार के सीजन में जिन रिस्तों ने सबसे अदा सुर्ख्या बटूरी वो थी जसलीन और अनुप जलोटा दीपक श्रीसंद के भाई बहन का रिलेशन सोमी के लिए दीपक की एक तरफा मोहबद और श्रीशंद और दीपक का याराना आपको बता दे कि श्रीशंद अपने छोटे भाई यानि दीपक से मिलने के लिए मुझबपर पूरा रहे है श्रीशंद ने वीडियो शेयर कर ये जानकारी दी है दीपक ने भी पोस्ट कर श्रीशंद का वेलकम किया है नमस्ते मैं हुस्रीशंद और मैं आरा मुसाफिरपूर अपने छोटे भाई दीपक ठागूर को मिलने और आप सब से मिलने और आप सब के साथ बहुत सारे खुशिया बाटने बिहार की प्यारे जनता प्लीज 12 फेब्रोरी को आप सब मुसाफिरपूराना मैं कोशिश करूँगों कि आप सब से मिलके बहुत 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 मस्ती करें लव यू ओल 12 फेब्रोरी भूला नहीं 12 फेब्रोरी जे मादा दी सब से मिलने इन्शाला वेल बिग बॉस के बाद तो सब की लाइफ बिलकुल चेंज हो जाती है और सबसे अधा चेंजेज अगर किसी के लाइफ में हुई है तो वो है बिहार के दीपक ठाकुर बिग बॉस में दीपक ठाकुर ने एक आम लड़की के तरह एंट्री की थी लेकिन जब वो वहां से निकले तब वो एक सेलब बन चुके थे और दीपक ठाकुर बॉलिबुट डेब्यू कर रहे हैं दीपक ने हाली में अपकमिंग फिल्म शाखा के लिए एक सौंग रिकॉर्ड किया है ये निउस खुद दीपक ने अपने इंस्टाग्राम पर शेयर की है दीपक ने अपने पोस्ट में लिखा है अब इंतजार खत्म हुआ शाखा फिल्मों का सुनो सुनो गाना लेकर आ रहे हम छेव परवरी को आपके पास अपने चैनल दीपक ठाकुर से लब यू ओल सिंगर दीपक ठाकुर और अनुशा सन्ना वेल विग बॉस खत्म होने के बाद जो लोग दीपक के गानों को मिस कर रहे थे अब उनको दीपक का नया गाना सुनने को मिल जाएगा अभी के लिए बस इतना ही बिहार जार्खन की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे आजे भारत